Namaskar dosto, स्वागत है सभी का my channel my knowledge में और मेरा नाम है PintuBhardwaj। तो दोस्तों आज की जो वीडियो है, वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो है आप सभी के लिए। अगर आप एक epf के मेंबर है, यानी कि अगर आपके पास एक pf का अकाउंट है, तो ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो है। क्योंकि दोस्तों मुझसे कई बार कमेंट में कई epf मेंबर द्वारा ये पूछा जाता है कि सर हमने अपना pf जो है वो ऑनलाइन अप्लाई किया था, लेकिन जो मेरा pf है वो रिजेक्ट हो चुका है और मुझे रिजेक्शन का एक्चुअल रीज़न नहीं मालूम पड़ रहा है। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको यही बताने वाला हूं कि कैसे आप पता कर सकते हैं कि आपका जो pf क्लेम है वो रिजेक्ट हुआ क्यों है। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। तो ये देखिए दोस्तों, अगर आप मेरी लैपटॉप की स्क्रीन पे देख रहे हैं तो मैंने यहाँ पे already unified member portal open किया हुआ है और इसमें एक यूएन नंबर और पासवर्ड के जरिए लॉगिन भी किया हुआ है। तो दोस्तों जिस epf मेंबर का ये यूएन नंबर है, उन्होंने अपना जो pf है ऑनलाइन अप्लाई किया था फुल एंड फाइनल के लिए, यानी कि उन्होंने फॉर्म नंबर 19 और फॉर्म नंबर 10 सी फिल किया था, लेकिन उनका दोनों ही फॉर्म रिजेक्ट कर दिया गया है। अब मैं आपको बताता हूं कि आप कैसे चेक कर सकते हैं कि जो क्लेम है वो रिजेक्ट होता क्यों है। तो दोस्तों सबसे पहले अगर आप Unified Member Portal में अपना क्लेम ट्रैक करना चाहते हैं तो आपको यहाँ पे लेफ्ट हैंड साइड में टॉप पे ऑनलाइन सर्विसेज का एक आपको टैब नजर आएगा। आप जैसे ही इसके ऊपर क्लिक करते हैं तो आपको यहाँ पे थर्ड नंबर पे एक ऑप्शन मिल जाएगा ट्रैक क्लेम स्टेटस का। आप इसके ऊपर क्लिक कर देंगे और दोस्तों जैसे ही आप इसके ऊपर क्लिक करते हैं तो आपने अभी तक इस यूएन नंबर से जो भी ऑनलाइन क्लेम किया था उसका स्टेटस आपको शो करने लग जाएगा। यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो ऑनलाइन क्लेम स्टेटस का आपको एक यहाँ पे पार्ट नजर आ रहा है, जिसके अंदर यहाँ पे टोटल 3 क्लेम किए गए हैं, जिसमें से है सबसे पहला है फॉर्म नंबर 31 जो कि एडवांस के लिए होता है। इसका जो स्टेटस है वो यहाँ पे सेटल्ड हो रहा है, लेकिन यहाँ पे फॉर्म नंबर 19 और फॉर्म नंबर 10 सी फिल किया गया था, जिसको अगर आप देखेंगे तो करंट स्टेटस में यहाँ पे क्लेम रिजेक्टेड नजर आ रहा है। लेकिन दोस्तों अगर आप यहाँ पे ध्यान देंगे तो यहाँ पे सिर्फ क्लेम रिजेक्टेड नजर आ रहा है, लेकिन यहाँ पे कहीं पे भी नहीं लिखा हुआ है कि आपका जो क्लेम है वो रिजेक्ट हुआ क्यों है। लेकिन दोस्तों क्योंकि हम ये जानना चाहते हैं कि हमारा क्लेम रिजेक्ट हुआ क्यों है, ताकि हम सही तरीके से फिर से अप्लाई कर सके, ताकि हमारा जो क्लेम है वो सेटल्ड हो सके। तो दोस्तों कभी भी आप अपना रीजन जानना चाहते हैं तो आप Unified Member Portal से अपना रीजन नहीं जान पाएंगे। इसके लिए आपको epf के पासबुक वाले पोर्टल पे जाना पड़ेगा। चलिए हम अब अपने epf के पासबुक वाले पोर्टल पे चले जाते हैं। तो ये देखिए दोस्तों, अब मैं epf के पासबुक वाले पोर्टल में आ चुका हूं और अब आप यहां से चेक कर सकते हैं कि आपका जो क्लेम है वो रिजेक्ट क्यों हुआ है, उसका रीजन आपको यहीं पे नजर आने वाला है। तो कैसे चेक करेंगे वो मैं आपको बता देता हूं। तो जब आप इस पोर्टल में लॉगिन कर लेते हैं तो आपको लेफ्ट हैंड साइड में टॉप पे आपको कुछ टैब्स नजर आएंगे, जिसमें से आपको फोर्थ नंबर पर एक टैब नजर आएगा क्लेम्स का। आप इसके ऊपर क्लिक कर देंगे। उसके बाद आपके सामने आपने अभी तक जितने भी क्लेम किए हैं उसकी डिटेल आपको यहां पे नजर आ जाएगी। तो अगर आप यहां पे थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करेंगे तो आपके सामने यहाँ पे क्लेम्स डिटेल्स का आपको एक ऑप्शन नजर आ जाएगा, जिसके ठीक नीचे अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे तीन टैब दिए हुए हैं। पहला है पेंडिंग क्लेम्स, जहां पे आप चेक कर सकते हैं कि यहाँ पे आपके कौन से क्लेम पेंडिंग है। सेकंड टैब है सेटल्ड क्लेम, यानी कि जो क्लेम सेटल्ड हो गया है उसकी डिटेल आपको इस वाले टैब में नजर आ जाएगी। उसके बाद है रिजेक्टेड क्लेम, यानी कि जो क्लेम आपका रिजेक्ट हुआ है उसकी डिटेल आपको यहाँ पे थर्ड वाले टैब में नजर आ जाएगी। क्योंकि हम रिजेक्शन का रीजन जानना चाहते हैं तो हम यहाँ पे रिजेक्टेड क्लेम वाले टैब पे क्लिक कर देंगे। उसके बाद आपके सामने यहाँ पे सभी क्लेम्स नजर आने लग जाएंगे जो कि रिजेक्ट हुए हैं। तो यहाँ पे आपने सबसे पहले उन क्लेम्स को सिलेक्ट करना है जिस क्लेम का रीजन आप जानना चाहते हैं। तो हम जानना चाहते हैं फॉर्म नंबर 19 और 10C का। तो यहाँ पे सबसे पहला नंबर पे आप देखेंगे तो यहाँ पे फॉर्म नंबर 10C है जो कि रिजेक्टेड है। ठीक नीचे इसका रीजन लिखा हुआ है जो कि आपको रेड कलर में नजर आ रहा है। सबसे पहला रीजन यहाँ पे लिखा हुआ है please apply form 10C along with form 90, यानी कि आपने जो pf अपना अप्लाई किया है full and final form number 19 और 10C वो दोनों इकट्ठा अप्लाई करिए। या यहाँ पे लिखा हुआ है फादर नेम डिफर, यानी कि आपका जो फादर नेम है वो गलत है। यहाँ पे उसके बाद फॉर्म देखते हैं 19, यहाँ पे थर्ड नंबर पे फॉर्म नंबर 19 है। इसमें रीजन लिखा हुआ है form 15G not submitted by member, और सेकंड यहाँ पे रीजन लिखा हुआ है form 15G 15H PAN card not submitted by member. तो यहाँ पे एक सबसे बड़ी कंफ्यूजन ये है कि यहाँ पे आपको तीन चार रीजन नजर आ रहे हैं, तो हमें कैसे पता लगेगा कि इसमें एग्जैक्टली रीजन क्या है। तो अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे सबसे पहला जो रीजन लिखा हुआ है please apply form 10C along with form 19, इसको हम बाद में देखेंगे। सबसे पहला एक और रीजन यहाँ पे लिखा हुआ है, दूसरा रीजन जो है फादर नेम डिफरेंस। तो सबसे पहले आपका जो काम होगा आपने ये चेक करना है कि आपका जो फादर नेम है जो आपने अपने यूएन के साथ यहाँ पे लिखा हुआ है, जो आपके यूएन के साथ जो फादर नेम रजिस्टर्ड है वो आपके बैंक अकाउंट के साथ सेम मैच कर रहे हैं या नहीं। अगर वो मैच कर रहे हैं तो ये जो यहाँ पे रीजन लिखा हुआ है ये इनवैलिड रीजन हो जाता है। ठीक है, आप कैसे चेक कर सकते हैं फादर नेम को, मैं आपको बता देता हूं। आप जाएंगे अपने Unified Member Portal पे और यहाँ पे आने के बाद आपको लेफ्ट हैंड साइड में टॉप पे एक टैब मिलेगा व्यू का। उसके बाद आपके सामने कुछ ऑप्शन शो होंगे, उसमें से आपको प्रोफाइल का एक टैब नजर आ जाएगा जिसमें आपकी सभी बेसिक डिटेल नजर आ जाएगी। यहाँ पे आपका एक फादर नेम है, इस फादर नेम को आप चेक कर सकते हैं कि आपके फादर नेम की जो स्पेलिंग है वो बिल्कुल सेम वही है जो आपके बैंक खाते में है, तो बिल्कुल सही है, तो ये रीजन आपका इनवैलिड हो जाता है। अगर आपको यहाँ पे कोई डिफरेंस नजर आता है तो आपको ठीक कराने की जरूरत है। चलिए दोस्तों, तो अब देख लेते हैं यहाँ पे जो एक और रीजन लिखा हुआ है जो कि फॉर्म नंबर 19 में लिखा हुआ है। यहाँ लिखा हुआ है कि form 15G not submitted by member, यानी कि फॉर्म 15G जो है वो सबमिट नहीं किया गया है। क्या आप इसके लिए एलिजिबल है? सबसे पहले ये जानकारी लेनी है। तो इसके लिए आप तभी एलिजिबल होते हैं जब आपका जो pf अमाउंट जो आप फॉर्म नंबर 19 फिल करके जो pf अमाउंट विड्रॉ कर रहे हैं वो अगर 50,000 से ज़्यादा है और आपकी जो सर्विस है 5 साल से कम है तो आपको इसकी जरूरत पड़ती है फॉर्म नंबर 15G और 15H की। तो अगर आप इसके लिए एलिजिबल है तो आपको तो ये फिल करना पड़ेगा, नहीं तो आपका क्लेम रिजेक्ट हो जाएगा, यहाँ पे क्लियर लिखा हुआ है। लेकिन अगर आप इसके लिए एलिजिबल नहीं है तो ये रीजन भी आपका इनवैलिड हो जाता है। उसके ठीक आगे लिखा हुआ है form 15G 15H PAN card not submitted by member, यानी कि लिखा हुआ है कि यहाँ पे पैन कार्ड मेंबर का जो है वो सबमिट नहीं है। लेकिन जब हमने Unified Member Portal में देखा तो यहाँ पे जहाँ पे मेंबर प्रोफाइल आती है उसके ठीक नीचे प्रोफाइल इंफॉर्मेशन है, उस पर जब मैंने क्लिक किया तो यहाँ पे मैंने देखा कि यहाँ पे जो पैन कार्ड है वो यहाँ पे ऑलरेडी यहाँ पे लिंक्ड है, यानी कि ये जो रीजन वहाँ पे दिया हुआ है वो भी इनवैलिड है। तो दोस्तों अब हमने यहाँ पे देख लिया कि फॉर्म नंबर 10C और फॉर्म नंबर 19 में जो भी रीजन यहाँ पे लिखे हुए थे वो सारे इनवैलिड लिखे गए हैं। तो हमें अब कैसे पता लगेगा कि हमारा जो क्लेम रिजेक्ट हुआ है वो हुआ क्यों है? तो दोस्तों सबसे पहले जो मैंने आपको रीजन बताया था, please apply form 10C along with form 19, यानी कि फॉर्म नंबर 10C और 19 साथ में अप्लाई करना है। ये वाला रीजन अभी तक हमने नहीं देखा है, तो सबसे पहले हम अब इसको देख लेते हैं। तो इसको देखने के लिए आपको अपने Unified Member Portal में जाना पड़ेगा और दोस्तों यहाँ पे आने के बाद आप फिर से ऑनलाइन सर्विसेज में जाएंगे और ट्रैक क्लेम स्टेटस पे क्लिक कर देंगे। उसके बाद आपके सामने ऑनलाइन क्लेम का जो स्टेटस है वो यहाँ पे शो करने लग जाएगा। तो दोस्तों अगर आप यहाँ पे ध्यान देंगे तो यहाँ पे फॉर्म नंबर 19 और फॉर्म नंबर 10C ये दोनों फॉर्म अप्लाई करने की अगर आप डेट देखेंगे तो दोनों अलग-अलग है, यानी कि फॉर्म नंबर 19 24 ऑफ जनवरी 2024 को अप्लाई किया गया था, जबकि यहाँ पे 10C अप्लाई किया गया है 27 ऑफ जनवरी 2024 को, यानी कि ये जो दोनों फॉर्म है वो अलग-अलग डेज को यहाँ पे अप्लाई किया गया है। लेकिन रिजेक्शन रीजन में हमें क्या दिया हुआ था, यहां दिया हुआ था कि please apply form 10C along with form 19, यानी कि 10C और 19 दोनों साथ ही अप्लाई करना है। लेकिन इस epf मेंबर ने क्या किया कि यहाँ पे फॉर्म नंबर 19 24 जनवरी को अप्लाई किया था और फॉर्म नंबर 10C 27 जनवरी को अप्लाई किया था। तो यहाँ पे हमें एक रीजन बिल्कुल क्लियर हो गया है कि ये जो क्लेम रिजेक्ट हुआ है वो इसी वजह से हुआ है, जो रीजन वहां पे हमें दिया गया है। तो दोस्तों अब हमें क्लियर हो चुका है कि हमारा जो फॉर्म नंबर 19 और फॉर्म नंबर 10C है वो रिजेक्ट हुआ क्यों है, क्योंकि हमने फॉर्म अलग-अलग डेज को अप्लाई किया था उसकी वजह से रिजेक्ट हुआ है। तो इस epf मेंबर को अब ये करना है कि फॉर्म नंबर 19 और 10C दोनों इकट्ठा ही अप्लाई करना है ताकि इनका जो क्लेम है इजीली सेटल्ड हो जाए। इसके अलावा जितने भी यहाँ पे रीजन लिखे हुए हैं ये सारे रीजन इनवैलिड है, क्योंकि इनमें से कोई भी रीजन वैलिड नहीं है, यानी कि जो रीजन ये बता रहे हैं वो रीजन इनवैलिड इसलिए है क्योंकि यहाँ पे हमने सब कुछ सही किया हुआ है। सिर्फ यहाँ पे एक ही गलती हुई है कि ये जो फॉर्म नंबर 19 और 10C है वो अलग-अलग दिन अप्लाई किया गया था, जिसकी वजह से एक क्लेम रिजेक्ट हुआ है। तो दोस्तों इस तरीके से आप भी एग्जैक्टली चेक कर सकते हैं कि आपका जो pf क्लेम है वो रिजेक्ट क्यों किया गया था। ये थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड जरूर है, लेकिन आपको इतना सा काम तो करना पड़ेगा।
तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही था और उम्मीद करता हूं कि इस वीडियो से आपको जरूर कुछ ना कुछ हेल्प मिली होएगी। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करिए, अपने फ्रेंड के साथ शेयर करिए और अभी तक अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले ताकि इसी तरह की लेटेस्ट और यूजफुल वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद।